आप सभी जानते हैं कि आपकी वीडियो YouTube की सर्च में भी आती है। तो आज का जो अपडेट है वो Google ने किया है और ये अपडेट YouTube पे भी बहुत ज़्यादा असर डालने वाला है। तो क्या है अपडेट, किस तरह से ये आपको परेशान कर सकता है, आइए इस वीडियो में जानते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये अपडेट आपको कोई नहीं बताने वाला। देखिए, आप सभी इस चीज़ को अच्छे से जानते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हमारी YouTube की जो वीडियो होती है वो हमारे YouTube पे इतनी अच्छी नहीं चल रही होती, लेकिन Google से हमें अच्छा रिस्पॉन्स जो है वो आ रहा होता है। साथ साथ कई बार कुछ वीडियोस हमारी ऐसी होती हैं जिनको अदर वेबसाइट्स भी जो है ले लेती है, अपलोड कर देती है, एम्बेड कर लेती है और उस वीडियो उस वेबसाइट से हमें काफ़ी अच्छे views मिलते हैं। कम्प्लीटली फ़ाइन है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप दो तीन चीज़ों को बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि यही चीज़ें आगे जाके आपकी रैंक्स पे फ़र्क डालने वाली है। हालांकि इससे YouTube की जो वीडियो है उसका रैंक भी यहाँ पर डाउन होगा आने वाले दो वीक्स में। अगर आपको लगे कि आपकी जो वीडियो थी उस पर पहले 48 घंटे में काफ़ी views आ रहे थे, लेकिन एकदम से ना तो वो रैंकिंग में आ रही है और ना ही वो ख़ासतौर से Google की रैंकिंग में आ रही है और ना ही वो आपके उस पर views आ रहे हैं। कहानी कुछ ऐसी है साहब कि YouTube ने अपनी लिंक पॉलिसी के अंदर थोड़ा सा चेंज किया है और वो अब आपके जितने भी लिंक्स होंगे आ, उनको वो माइन्यूटली चेक करेंगे। देखिए, Google और YouTube है तो एक ही चीज़, लेकिन डिपार्टमेंट्स अलग अलग हैं और काम करने का तरीका भी अलग है, लेकिन है तो एक ही कंपनी। तो जब वेबसाइट पर आ, आ, वो पॉलिसी लागू होती है तो वो YouTube पे भी लागू होती है। अब पॉलिसी क्या है? पॉलिसी है कि अगर आपने कुछ ऐसी लिंकिंग कर रखी है या ऐसे कुछ लिंक प्रोवाइड करा रखे हैं तो आपको पेनलाइज़ किया जा सकता है। अब पेनलाइज़ जो है उन्होंने अभी मोनेटाइजेशन पे तो इसका असर नहीं होगा, ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर आपने Google की या YouTube की, खासतौर से YouTube की अगर एक्सटर्नल पॉलिसी को यहाँ पर गाइडलाइंस उसकी फॉलो नहीं करी तब आपको दिक्कत आएगी। दिक्कत ये आएगी कि जैसे कि YouTube की जो एक्सटर्नल लिंक पॉलिसी है वो साफ साफ ये कहती है कि आप कोई भी ऐसा पोर्नोग्राफिक लिंक नहीं डाल सकते, वायलेंस वाला नहीं डाल सकते, आप कोई ऐसा लिंक नहीं डाल सकते जो ज़्यादा फाइनेंशियल हो, इस तरह की चीज़ होती है। अगर आप चाहेंगे कि मैं इसके ऊपर कंप्लीट एक वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट करके मेरे को बताइए कि हाँ आपको एक वीडियो बनानी चाहिए। साथ साथ शॉर्ट लिंक्स, पहले जब Google का शॉर्ट लिंक चलता था तब तो कम्प्लीटली फ़ाइन था, अभी बिटले चलता है, सबसे ज़्यादा बिटले चलता है। इसके अलावा अगर कोई ऐसा आप प्रमोशन कर रहे हैं शॉर्ट लिंक का जो एच टी टी पी पे नहीं है या थोड़ा सा सस्पिशियस है या किसी ने उस पर क्लिक किया तो उस पर अश्लील ऐड दिख गए, कुछ इस तरह की दिक्कतें अगर आपके साथ होती हैं, आप ऐसा कोई लिंक शेयर करते हैं, आप सोचते हैं कि मैं शॉर्ट लिंक से भी पैसे कमा लूँ, तो आप गलती करेंगे। आपकी वो रैंक वहाँ पर वीडियो नहीं होगी, Google पर रैंक नहीं होगी और साथ साथ YouTube से भी आपको गाइडलाइंस की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अभी इसको वेबसाइट के रूप में समझ लेते हैं कि अगर आपकी कोई वेबसाइट है या कि आपकी कोई वीडियो किसी वेबसाइट पे एम्बेडेड है तो और वहाँ पर एफिलिएट मार्केटिंग होती है अलग तरीके की। देखो, एफिलिएट मार्केटिंग सिर्फ अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट और इन सब चीज़ों के अलावा भी बहुत सारी होती है, एटीन प्लस वाली भी होती है। तो वहाँ पर अगर कुछ ऐसी लिंकिंग हुई हुई है जो स्पैमी है, नलीफाई है, एग्जैक्टली वर्ड है नलीफाई है, तो Google उस वेबसाइट को पेनलाइज कर सकता है और ज़्यादा पेनलाइज करने के बाद उस वेबसाइट को रिमूव भी कर सकता है। इस बात का वेबसाइट ओनर्स को ध्यान रखना चाहिए। तो पहली बात तो ये होगा कि वो जो वेबसाइट होगी जिस पे आपका कंटेंट गया होगा, वहाँ से आपको रैंक से रैंकिंग उसकी बिल्कुल डाउन हो जाएगी और उससे आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो आने वाले दिनों में दो वीक्स में आप ये अपडेट देखेंगे और बहुत बड़े बदलाव देखेंगे Google की सर्च रेंज रैंकिंग में। तो आपको क्या करना है, आपको अगर आपने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोई ऐसे लिंक्स दे रखे हैं जिनका आपको लगता है कि स्पैमी है, या आपने जैसे पी डिस्क एक वेबसाइट है उसका आपने लिंक दे रखा है, कोई मूवी डाउनलोड करने के लिए बोला हुआ है, इस तरह के एक लिंक्स अगर आपने दिए हुए हैं तो अभी उसको रिमूव कर दीजिए, नहीं तो आने वाले दिनों में आपको परेशानी हो सकती है। तो ये थी अपडेट। लिंक पॉलिसी में हुआ है बहुत बड़ा अपडेट, दो सप्ताह के अंदर आपको इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। कैसी लगी आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में।